लेट्स इमेजिन आप काम से घर लोटते हैं, डिनर करके अराम से सो जाते हैं और अगली सुबा जब आपकी आप खुलती है तो पता चलता है कि आपका बैंक एकाउंट खाली हो चुका है और आपकी सारी मेहनत की कमाई एक रात में चली गई रिलाक्स काईस ये सिर्फ इमेजिन करना था, नमस्कार मैं हूँ अनिली आदब और आप सब देख रहे हैं नीट रूट्स वैसे ये रियल लाइफ इंसिडेंट है जो हर दिन बहुत सारे लोगों के साथ होता है साइबर क्रिमिनल्स बहुत ही सांत रूप से लोगों के परसनल इन्फरमेशन और डिजिटल प्रोपर्टिस को चुराने के तरीके डूड रहे हैं वो फिसिंग, मालवेर और सोशल इंजिनेरिंग जैसे डिफरेंट तरीकों का उप्योग करते हैं अब तक तो आपको पता चली गया होगा आज हम किस टॉपिक पर बात करने वाले हैं हाँ आपने सही सोचा आज हम हैकर्स के बारे में बात करने वाले हैं सब्द सुनते ही आपके दिमाग में black mask पहना हुआ, hoodie का टोपी लगाया हुआ, dark room में computer के सामने कुछ करते हुए इंसान का image आता होगा, तो अब जानते हैं असल में hacking and hackers क्या है, hacking एक टेकनिक है जिसमें computer system या private network तक बिना permission के पहुचने की परियास किया जाता है, hacking को और अच् पायदा उठाते हैं, वैसे hacker अच्छे भी होते हैं और बुरे भी होते हैं, इन्हें इनके काम और data का उप्योग करने का तरीके के अधार में divide किया गया है, जैसे कि script kiddies, hacktivist, black hat, white hat, grey hat, पर हम आज black hat और ethical hackers के बारे में बात करेंगे, तो सबसे पहले हम जान लेते हैं ethical hacker के दुनिया के वो महारती होते हैं, जिने legal permission मिलती है किसी भी system पर attack करने की, या फिर किसी भी system पर legally penetration करने की, और इनका सिर्फ एक ही mission और vision होता है, किसी भी loopholes और bug को identify करके उस system और network को secure करना, और अब जान लेते हैं black hat hackers के बारे में, black hat hackers, digital area के कुछ ऐसे computer expert होते हैं, जिनके पास किसी भी system को penetrate करके उस system में access पाने की कला होती है, या फिर किसी भी system पर illegal और without permission attack करके exploit करने को black hat hacking बोलते हैं, और इनका काम cyber crime और cyber attack करने का होता है, और इनका एक ही mission और vision होता है, किसी भी computer networks पर attack करके उनके sensitive information को leak करना, या फिर उसका गलत इस्तिमाल करके दूसरों को या बरबाद करना, अगर हम किसी का murder करेंगे, तो हमें jail या फिर कोई और सजा होती है, similarly अगर हम किसी के personal data चुराते हैं, तो उसकी privacy के साथ हम खेलवाड करते हैं, जिसको हम cyber crime बोलते हैं, और इनके लिए भी सभी countries में loss और punishments होती हैं, अब हम cyber loss और punishments के बारे में बात कर जैसे कि अगर आपने किसी का password hack कर लिया, तो आपको 3 साल तक का jail और 1 लाग तक का fine हो सकता है, इसी तरह से web jacking के लिए 3 साल तक का jail या फिर fine या दून हो सकती है, उसी तरह scamming के लिए 3 साल तक का jail या 5 लाग तक का fine हो सकता है, ये थे कुछ important cyber loss और अगर आपको और भी cyber loss के बारे में जानना है, तो दिये गए link पर click करके आप सभी cyber loss के बारे में जान सकते हैं, और अब जान लेते हैं आखिर आपको किस किस चीज का knowledge होना जरूरी है certified ethical hacker बनने के लिए, तो सबसे पहले आपको computer networking अच्छे से आनी चाहिए, उसके बाद आपको Linux यूज करना आना चा So guys, आज के लिए इतना ही, अगर वीडियो अच्छा लगा हो, तो like और comments करिए और neat routes को subscribe करना मत भूलिए, हसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और cyber crime के बारे में खुद को update करते रहिए, stay safe, stay secure, thank you